अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएँ ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके।
नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज़ नेटवर्क के खास कार्यक्रम vishwakhabram में आप सभी का स्वागत है। पाकिस्तान में आतंकवाद को प्रश्रय देने में वहां की सेना और सरकार के साथ ही न्यायिक संस्थान भी शामिल हैं। पाकिस्तानी सेना और सरकार के तो बहुत से आतंकी कारनामे आपने सुने और देखे होंगे, लेकिन अब जरा पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट को देखिए। पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट ने अमेरिकी पत्रकार Daniel Pearl के अपहरण और हत्या मामले में ब्रिटिश मूल के alqaeda आतंकवादी अहमद उमर शेख को बरी किए जाने के खिलाफ दाखिल अपीलों को खारिज करते हुए इस सनसनीखेज मामले में अहमद उमर शेख को रिहा करने का आदेश दे दिया। अमेरिकी पत्रकार के परिवार ने इस फैसले की निंदा करते हुए कहा है कि न्याय का पूरी तरह से मजाक बना दिया गया है। आपको याद दिला दें कि वर्ष 2002 में कराची में the Wall Street Journal के दक्षिण एशिया ब्यूरो प्रमुख Daniel Pearl, जो कि उस समय 38 वर्ष के थे, उनका उस समय अपहरण कर लिया गया था जब वह पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी आईएसआई और alqaeda के बीच संबंधों पर एक खबर के लिए जानकारी जुटा रहे थे। अपहरण के बाद Daniel Pearl का सिर कलम करके उनकी हत्या कर दी गई थी। इस मामले में कार्रवाई करने के अमेरिकी सरकार के दबाव के बाद अहमद उमर शेख और उसके तीन सहयोगियों को इस मामले में दोषी ठहराया गया था और सजा सुनाई गई थी, लेकिन पाकिस्तान के उच्चतम न्यायालय की तीन न्यायाधीशों वाली एक पीठ ने आतंकवादी को रिहा करने का आदेश दे दिया। हालांकि पीठ के एक सदस्य ने इस फैसले का विरोध किया। Pakistan Supreme Court ने Daniel Pearl के अपहरण और हत्या में शामिल होने के लिए आजीवन कारावास की सजा काट रहे तीन अन्य फहाद नसीम, शेख आदिल और सलमान साकिबू को भी रिहा करने का आदेश दे दिया। पर्ल परिवार के वकील फैजल सिद्दीकी ने बताया कि Daniel Pearl के माता-पिता रूथ और जूडिया पर्ल ने उस फैसले की निंदा की है जो हर जगह पत्रकारों के जीवन को खतरे में डाल देगा। परिवार ने एक बयान में कहा है, यह फैसला पूरी तरह से न्याय का मजाक बनाने जैसा है और इन हत्यारों की रिहाई हर जगह और पाकिस्तान के लोगों के लिए खतरा है। वकील फैसल सिद्दीकी ने कहा है कि अभियोजन पक्ष के लिए एकमात्र विकल्प शीर्ष अदालत के फैसले के खिलाफ समीक्षा याचिका दाखिल करना है, लेकिन समीक्षा याचिका पर उसी पीठ द्वारा सुनवाई की जाती है जिससे बहुत कम संभावना है कि वही न्यायाधीश अपने फैसले को पलट देंगे।
इस बीच अमेरिकी विदेश विभाग ने कहा है कि वह इस मामले में किसी भी घटनाक्रम पर नजर बनाए रखेगा और Daniel Pearl के परिवार का समर्थन करता रहेगा। व्हाइट हाउस ने तो पत्रकार Daniel Pearl के अपहरण और उनकी हत्या के मामले के आरोपियों को बरी करने के पाकिस्तान के उच्चतम न्यायालय के आदेश पर नाराजगी जताते हुए कहा है कि यह फैसला आतंकवाद के पीड़ितों का अपमान है। व्हाइट हाउस की प्रेस सचिव Jen Psaki ने संवाददाता सम्मेलन में कहा, अमेरिका Wall Street Journal के रिपोर्टर Daniel Pearl के अपहरण और उनकी नृशंस हत्या के लिए जिम्मेदार लोगों को बरी करने की पुष्टि करने के Pakistani Supreme Court के आदेश से नाराज है। पर्ल की हत्या की घटना ने 2002 में दुनिया की अंतरात्मा को हिलाकर रख दिया था। उन्होंने पाकिस्तान में हुई इस घटना संबंधी एक सवाल का जवाब देते हुए कहा, शेख और अन्य संदिग्धों को निर्दोष करार देने और उन्हें बरी करने का आदेश पाकिस्तान समेत हर जगह आतंकवाद के पीड़ितों का अपमान है। Jen Psaki ने कहा, हम पाकिस्तान सरकार से अपील करते हैं कि वह अमेरिका को अमेरिकी नागरिक और पत्रकार की नृशंस हत्या के मामले में अभियोग चलाने की अनुमति देने समेत अपने कानूनी विकल्पों की शीघ्र समीक्षा करे। पाकिस्तान के विदेश मंत्री टोनी ब्लिंकन ने भी पाकिस्तान से अपील की है कि वह Daniel Pearl के हत्यारों को न्याय के दायरे में लाने के लिए सभी कानूनी विकल्पों पर विचार करे। वहीं Daniel Pearl मामले में भारत ने कहा है कि आतंकवाद के जघन्य कृत्य में शेख को दोषी नहीं ठहराया जाना न्याय का मजाक है। भारतीय विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता anurag srivastava ने कहा कि यह मामला आतंकवाद से निपटने में पाकिस्तान की नीयत को दिखाता है। उन्होंने संवाददाताओं से कहा, मैंने पहले भी इसका उल्लेख किया था कि आतंकवाद के आरोपियों के संदर्भ में पाकिस्तान में दोष सिद्धि की दर बहुत कम है। यह मामला आतंकवाद के मोर्चे पर कदम उठाने को लेकर पाकिस्तान की नीयत को सही मायनों में दर्शाता है। anurag srivastava ने कहा, यह न्याय का मजाक है कि Ahmed Omar Sheikh को आतंकवाद के जघन्य कृत्य को लेकर दोषी नहीं पाया गया। उन्होंने कहा, हमारा रुख वही है कि पाकिस्तान को अपनी सरजमी से पैदा होने वाले आतंकवाद और आतंकवाद के वित्त पोषण के खिलाफ सतत, विश्वसनीय और ठोस कार्रवाई करनी होगी। बहरहाल, पूरी दुनिया के सामने एक बार फिर साबित हो गया है कि पाकिस्तान दिखावे की कार्रवाई के नाम पर भले अंतर्राष्ट्रीय आतंकवादियों को जेल भेज दे, उनकी संपत्तियां जब्त करने की खबर उड़वा दे, उन्हें सजा सुनवा दे, लेकिन असल में वहां आतंकवादियों को पाला पोसा जाता है, वहां आतंकवादियों को दुनिया की नज़रों से छिपा कर रखा जाता है, वहां आतंकवादियों को पुरस्कृत किया जाता है और वहां आतंकवादियों के निर्देशों पर ही सरकार अपनी नीतियां तय करती है।